Hello and welcome to Unacademy. क्या हालचाल है आप सभी के? शुरुआत करें आज के एक जबरदस्त, शानदार, अल्टीमेट, अद्भुत session की। तो आगे बढ़ने से पहले आपको बता देता हूं कि आज अनअकैडमी इंडिया में अनडाउटेडली इंडिया का सबसे बड़ा लर्निंग platform है। तो अगर आप UPSC CSE की के लिए तैयारी कर रहे हो और अगर आप Subscription का प्लान कर रहे हो तो ये देखिए, यहां पे Subscription लेने के बाद आपको मेरे साथ साथ इंडिया के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। भूगोल lakshya 2023 ये अपनी सीरीज है और प्रीलिम्स क्वालिफाई करने का जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया है, फॉर्मूला क्या है बेटा? एनपीआर फॉर्मूला, ठीक है, एनपीआर फॉर्मूला। और भैया ये फॉर्मूला इस बार अपन का सुपर हिट है, सुपर हिट फॉर्मूला है ये, ठीक है। यूपीएससी प्रीलिम्स 2023, अब जिसको ये बात समझ में आ जाए, ठीक है। तो मेरा नाम है Naveen Tanwar, 8 year teaching experience है, 6 टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर रहा हूं, geography से मास्टर्स, यूजीसी नेट जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूं, online teaching experience more than 3000 hours है और अनअकैडमी अंडरस्कोर Naveen Tanwar ये मेरा टेलीग्राम चैनल है। इसी पे आपको मेरी सभी क्लासेस के पीडीएफ, आने वाली हर क्लास का नोटिफिकेशन, आप चाहते हो कि नवीन सर की एक भी क्लास नहीं छोड़नी है, है ना, ओके, तो नोटिफिकेशन और अगर मोटिवेशन है ना, एक चीज और भी डाल देता हूं, अगर मोटिवेशन का डोज चाहिए, मोटिवेशन का भी डोज चाहिए तो भी आपको यही टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा। उसके साथ साथ आप लोग Subscription लेना चाहते हो, उससे पहले कोई भी डाउट है एडमिशन से पहले, तो आप मुझे इधर मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको जवाब दूंगा उधर। और अनअकैडमी ऐप पर आपको एक कम्युनिटी फीचर है जिसमें आप यूपीएससी, सीएससी, जीएस और ऑप्शनल कैटेगरी से रिलेटेड आपके जो भी डाउट हो मैं आपको वो सभी उधर जवाब दूंगा। Subscription लोगे तो आपके पास विकल्प रहेगा, प्लस का लेना है या आइकॉनिक का लेना है, चाहे आप जनरल स्टडीज का लो, चाहे आप ऑप्शनल का लो, चाहे आप कॉम्बो लो जिसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों होते हैं। Subscription के दौरान आपसे एक रेफरल कोड मांगा जाएगा, तो वहां आप NAVEEN1 रेफरल कोड लगा सकते हैं, जिससे आपको 10% डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा। कभी-कभी ज्यादा डिस्काउंट का भी ऑफर अनअकैडमी लेके आता है, तो आपको वो मेरे रेफरल कोड से वो डिस्काउंट मिलेगा। साथ के साथ आपकी इस यात्रा है ना, लबासना यूपीएससी की जो यात्रा है, उसको वो मेरे दिशा निर्देशन में वो आपकी आगे बढ़ेगी। तो प्लस Subscription लेना है बारह, अठारह, चौबीस, छत्तीस महीने का कोई भी ले लीजिए। फीस देख लीजिए, जैसे अट्ठावन हजार है, मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 लगाओगे ये आपको बावन हजार के आसपास पड़ेगी एक साल की। सेम आइकॉनिक आपका सेवेंटी नाइन थाउजेंड के आसपास है। जैसे ही मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 लगाओगे, गाइडेंस के साथ साथ आपको यहाँ टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा। तो अनअकैडमी क्यों ज्वाइन करना है भाई? हमारा रिजल्ट जबरदस्त है, बेस्ट एडुकेटर्स है, डाउट सॉल्विंग सेशंस है, प्रिंटेड मटेरियल्स मिलेगा, एंड टू एंड प्रिपरेशन है। आपको ऑप्शनल समझ नहीं आ रहा, आपने मन किया हिस्ट्री ले लेते हैं, पंद्रह दिन बाद पता चला यार हिस्ट्री में मजा नहीं आ रहा, अपने को तो नवीन सर से geography ऑप्शनल पढ़ना है, तो आप वो चेंज कर सकते हैं, उसमें किसी भी तरह का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं। एक बैच कोर्स में पढ़ने में मजा नहीं आ रहा, दूसरे बैच कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये सारे बेनिफिट्स है अनअकैडमी Subscription के। ओके, प्रिंटेड मटेरियल भी मिलता है। तो अभी अभी <clears throat> चौदह जनवरी कल रात बारह बजे से पहले जो भी बच्चा मेरे रेफरल कोड NAVEEN1 को अप्लाई करके अनअकैडमी का Subscription लेता है, बारह महीने पे दो महीने का एक्स्ट्रा, अठारह महीने पे चार महीने का एक्स्ट्रा, चौबीस महीने पे छह महीने का एक्स्ट्रा और छत्तीस महीने पे सिक्स मंथ, बारह महीने का एक्स्ट्रा का मतलब बिल्कुल फ्री Subscription है आपको यहाँ पे। ठीक है, चलेगा? ओके। और कल से बैच शुरू हो चुका है, आरंभ बैच दो हज़ार चौबीस वाले बच्चों के लिए। और जो बच्चा एक बार के में फीस नहीं दे सकता वो हर महीने ईएमआई पे Subscription ले सकता है। तो ठीक है, चले आज का शुरुआत करते हैं। शुरुआत से पहले आपको एक एंट्रेंस टेस्ट के बारे में बताता हूं, एक विशेष प्रकार का एंट्रेंस टेस्ट। चलो, आपको क्या लगता है पुराने टाइम पे कोई एंट्रेंस टेस्ट नहीं होते थे? एंट्रेंस टेस्ट यूनिवर्सिटी में टीचर के पास जाना है तो एक विशेष प्रकार के एंट्रेंस टेस्ट के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो वो एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट किया जाता था सुकरात जी के द्वारा, है ना? सुकरात इस एंट्रेंस टेस्ट को कंडक्ट कराते थे। तो आप उस मेथड को जानना चाहोगे? मतलब क्या मेथड, मतलब प्राचीन टाइम में कैसा एंट्रेंस टेस्ट होता था? ओके, चलो जानना चाहते हो तो सुकरात जी क्या करते थे, उनके पास जो भी व्यक्ति उनका शिष्य बनने के लिए आता था तो नजदीक में ही एक तालाब था और वो अपने हर उस व्यक्ति को जो उनका शिष्य बनना चाहता था वो बोलता था, जाइए पहले आप उस तालाब पे जाइए, कुछ समय वहां पे व्यतीत कीजिए, उसके बाद आप मुझसे आके मिलना। अब जैसे ही वो कोई भी व्यक्ति वहां से तालाब से विजिट करके आता था तो उनसे पूछते थे सुकरात जी की आपको तालाब गए कैसा लगा, क्या देखा आपने तालाब में जाके? तो जो व्यक्ति ये बोल देता था कि तालाब में मुझे मेरा चेहरा नजर आया, सुकरात जी बोल देते थे जाइए आप अपने घर जाइए, आप शिष्य नहीं बन पाओगे मेरे।
ऐसा क्यों? और जो व्यक्ति तालाब के पास जाता था वो बोलता था तालाब देखा, तालाब में मैंने स्वच्छ जल देखा, उसमें बहुत सारी रंग बिरंगी मछलियां देखी, बहुत सारे और जीव भी देखे। सुकरात बोलते थे ठीक है, यू आर वेरी गुड और आप मेरे शिष्य बनने के लायक हो। तब उनसे पूछा एक शिष्य ने, गुरुजी आप ऐसा क्यों करते हो? तब सुकरात ने बोला कि एक गुरु केवल उसी व्यक्ति के अंदर ज्ञान या उसको और ज्यादा ज्ञान दे सकता है और ज्यादा नॉलेज से युक्त कर सकता है जिसके जानने की, सीखने की क्षमता हो। और जो व्यक्ति कुछ जानना और सीखना चाहता ही नहीं है तो उसको कैसे करेंगे, उसको आप कैसे एडुकेट करोगे? तो ये सुकरात मेथड था एंट्रेंस टेस्ट का। अब ये मैं कहानी क्यों सुना रहा हूं, गुरुजी आप ये कहानी क्यों सुना रहे हो? इस कहानी को सुनाने का एक औचित्य है बेटा। ये बात हजारों साल पहले भी सत्य थी और आज भी। जब तक आपके अंदर ही जानने की, सीखने की इच्छा और मतलब इच्छा नहीं होगी, तब तक आप नई कैपेसिटीज है ना और अपने आप को डेवलप नहीं कर पाओगे। तो दुनिया का बेस्ट एडुकेटर भी आपका सिलेक्शन नहीं करा सकता अगर आप खुद कुछ नहीं करना चाहते, खुद आप सीखना नहीं चाहते। तो ये बात आप ध्यान रखना, ठीक है। वेल डन, बहुत ही बढ़िया। तो शुरुआत करते हैं आज के session की। सुकरात वाला ज्ञान हो गया। हम अपवाह तंत्र कर रहे थे। अपवाह तंत्र में ब्रह्मपुत्र वाला अपवाह तंत्र हमारा हो गया था। आज हम करेंगे, ठीक है, तो आज आ गए हम सिंधु नदी तंत्र के ऊपर। आप जानते हो हिमालयन रिवर सिस्टम के अंदर हमने गंगा नदी तंत्र कर लिया, हमने ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र कर लिया। अब नेक्स्ट है हमारा इंडस रिवर सिस्टम, ठीक है। तो इंडस के बारे में आप, इंडस रिवर सिस्टम के अंदर क्या क्या आता है बेटा? इसमें मेन हमारी है सिंधु नदी, इंडस रिवर। इंडस रिवर के साथ साथ इसकी हम कुछ सहायक नदियां देखेंगे यहाँ पे। इसके साथ जो है इंडस के साथ साथ हम देखेंगे यहाँ पे झेलम, झेलम देखेंगे, झेलम है ना। उसके बाद हम देखेंगे चिनाब, चिनाब देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे रावी, व्यास, ब्यास देखेंगे।
और उसके बाद हम देखेंगे सतलज, सतलज को देखने वाले हैं, सतलुज रिवर। ये हमारा पूरा आज रिवर सिस्टम रहेगा और यकीन मानिए इतना जबरदस्त सेशन होगा ये। इसके साथ साथ हम इस पे देखेंगे डैम्स को और इस पे जो हमारे रिजर्वियर है, जलाशय वगैरह जो भी है, या हमारे कोई मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है, ये बहुउद्देशीय योजना, इस पे कौन-कौन से प्रोजेक्ट्स काम कर रहे हैं, ये सब हम इस पे देखने वाले हैं। It's okay. तो शुरुआत करते हैं। पहले मैं आपको कुछ दिखा देता हूं कुछ। ओके, एक सेकंड रुकिए। Well done. तो ये आपको याद है और आपको कुछ माउंटेन रेंजेस दिखाना चाहता हूं मैं, आपको कुछ कुछ माउंटेन रेंज दिखाना चाहता हूं। आपको याद हो यहां पे माउंटेन रेंज थी एक, ओके, एक माउंटेन रेंज इधर है, एक और माउंटेन रेंज है, फिर यहां पे एक माउंटेन रेंज है, देन आ, आपकी एक माउंटेन रेंज ये है। ठीक है, एक एक करके सबके नाम बताता हूं। This is Karakoram, Karakoram and this is Ladakh, Karakoram श्रेणी है ये। This one is Ladakh and this one is Zanskar. यहां पे ये है पीर पंजाल, है ना, पीर पंजाल, और uh, ये है धौलाधार, धौलाधार श्रेणी। याद है आपको ये सब? ये आपका ट्रांस हिमालय है, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, उसके बाद ये ग्रेट हिमालय, मिडिल हिमालय और शिवालिक चल रहा है नीचे की ओर। अब क्योंकि हम ये रिवर, रिवर सिस्टम कर रहे हैं बेटा, और इस लद्दाख का ही यहाँ पे एक्सटेंशन था जो आपका तिब्बत के अंदर, तिब्बत क्षेत्र में, वो कैलाश के नाम से था। कैलाश याद है? कैलाश श्रेणी। अब यहां उसके साथ साथ आपने बहुत सारे ग्लेशियर्स भी देखे थे मेरे साथ, है ना, बहुत सारे ग्लेशियर्स देखे थे आपने।
बहुत सारे यहाँ पे ग्लेशियर्स है, इन्हीं पर्वत श्रृंखलाओं में बहुत सारे ग्लेशियर्स है, बहुत सारे ग्लेशियर्स है। किसी ना किसी ग्लेशियर से कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ निकल रहा है ना, कोई ना कोई नदियाँ निकल रही है, है ना। यहाँ पे कोई ग्लेशियर होगा, कोई ग्लेशियर छोटा मोटा इधर होगा, है ना, इधर कोई ग्लेशियर होंगे। इनसे ग्लेशियर्स क्या है, ये ग्लेशियर्स आपके बहुत सारे नदियों के स्रोत बनेंगे, ठीक है। तो ये मोटा मोटा याद रखना। और जितनी भी नदियाँ अब चलेगी बेटा, चाहे वो सिंधु हो, चाहे वो झेलम हो, चाहे चिनाब हो, चाहे रावी हो, चाहे व्यास हो, चाहे सतलज हो, इसी माउंटेनियस रीजन से होकर वो चलेगी। Is it clear? Clear है ये? जल्दी से बताओ। ओके, कुछ ग्लेशियर्स में आ, अच्छा आगे बढ़ने से पहले मैं आपको तीन चीजें और बता देता हूं। अगर आपको याद हो, कल भी मैंने आपको परसों की क्लास में बताया था कि हमारी जो कुछ रिवर्स है, जैसे इंडस हो गई, सतलुज हो गई, ब्रह्मपुत्र हो गई, वो वो रिवर हमारी एंटीसीडेंट रिवर है। एंटीसीडेंट का मतलब वो वर्टिकल इरोजन उन्होंने करके हिमालय से पहले से ही है वो। तो कोई भी रिवर जब इरोजन करती है तो इरोजनल वर्क मैंने उसका थ्री डायमेंशन तीन और करती है वो वो वर्टिकली करती है, वो पीछे की ओर करेगी और वो साइड बाय साइड करती है। तो this is headward, lateral and vertical erosion. तो हिमालय क्षेत्र में जो सिंधु नदी तंत्र में बहुत सारी नदियाँ वर्टिकली इरोजन कर रही है, वर्टिकल इरोजन कर रही है, और क्योंकि ये वर्टिकल इरोजन कर रही है और ये एंटीसीडेंट रिवर है, उसका एंटीसीडेंट रिवर है या मैं कहूँ हिमालय के उत्थान से पहले की है, वो हमें कैसे पता चलेगा? हमने देखा ये गहरे गहरे गोर्ज का निर्माण कर रही है, हमने देखा था ना, गोर्ज का निर्माण कर रही है ये, गोर्ज का निर्माण, और वो यानी कि डीप कट किया हुआ है उन्होंने। हिमालय पर्वत श्रृंखला है लेकिन उसको काट के वहाँ से निकल रही है, तो हमें ये जो गोर्ज बना रही है, बड़े बड़े महाखड्ड बनाया है इन कुछ रिवर्स ने, उससे हमें पता चल रहा है कि ये रिवर है हिमालय के उत्थान से भी पहले की है। हिमालय बनने के बाद ये रिवर्स आपकी नहीं बनी है, उससे भी पहले की है। वेल डन, तो ये हेडवर्ड, लेटरल और वर्टिकल इरोजन्स आपने देख लिया ये, ठीक है। ये कुछ ग्लेशियर्स है, देख लो, मैंने आपको अगर याद हो कि ये वाले क्षेत्र में चाहे कराकोरम श्रेणी हो, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, धौलाधार, शिवालिक, ये सभी श्रेणियों में बहुत सारे हिमनद है। हिस्पार हो गया, चोगोलांगमा हो गया, कोर्डोपिन, सासेनी, बियाफो, पुनहामा, बाल्टोरो, सियाचिन, ओके, रिमो ग्लेशियर हो गया। तो इन ग्लेशियर से बहुत सारी नदियां भी निकलेगी। आज हम उन नदियों को भी देखने वाले हैं आज की क्लास में, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं, शुरुआत करते हैं, ये लो अब शुरू करते हैं। चलो ये मैप याद रहेगा आपको, ये वाला मैप याद है, ठीक है। ये वाले मैप में ही हम क्या करेंगे बेटा, इस वाले मैप में जैसे हम सिंधु को लेके आएंगे, ये वाला क्षेत्र हो गया हमारा तिब्बत क्षेत्र, ये तिब्बत क्षेत्र हो गया, ओके, ये भारत हो गया और ये पाकिस्तान, ये वाला पाकिस्तान हो गया, दिस इज पाकिस्तान, ठीक है। अब जो मैं नेक्स्ट आपको सामने ड्रॉ करने वाला हूं, बस ये बताऊंगा कि ये तिब्बत क्षेत्र से आ रही है, जहां इंडिया शुरू होगा वहां इंडिया की बाउंड्री में बना दूंगा। फिर क्योंकि एग्जैक्टली इतने में बहुत सारी रिवर्स और उसके मुझे पूरा ड्रेनेज सिस्टम दिखाना है, तो छोटा होने की वजह से मैं ये वाला इस इंडिया का मैप ना बना के रीजंस दिखाऊंगा आपको। जैसे मैंने गंगा में और ब्रह्मपुत्र में जिस अप्रोच को लगाया है, सेम अप्रोच इधर भी लगेगी, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं, हम अपनी एक मेन रिवर को लेके आते हैं, मेन रिवर इंडस, ठीक है, this one Indus, Indus, this is Indus, Sindhu है ये इंडस रिवर। अब इंडस रिवर बेसिकली आ कहां से रही है बेटा, ये आ रही है आपकी तिब्बत क्षेत्र से। आपने जो कैलाश मानसरोवर जो पर्वत श्रृंखला देखी है, है ना, वहीं पे बोखरछू के नजदीक एक ग्लेशियर है मानसरोवर झील के आसपास, वहां से निकल रही है आपकी। तो श्रेणी कौन सी हो गई बेटा, श्रेणी, श्रेणी कौन सी हो गई, कैलाश रेंज के, कैलाश रेंज ही है यहां पे, कैलाश रेंज, कैलाश, कैलाश श्रेणी होगी ये, ठीक है। इसी कैलाश श्रेणी से निकल रही है। यहीं पे आसपास आपकी मानसरोवर झील भी है, मानसरोवर लेक, मानसरोवर झील, ठीक है, और यहां से आपकी ये इंडस रिवर निकलना शुरू करती है। अभी एक चीज ध्यान रखना डायरेक्शन का, अगर मैं आपको डायरेक्शन बोलूं, this is east, this is west, this is north and this is south. Okay, अब यहां से देखो ये इंडस आ रही है और नॉर्थ वेस्ट की ओर चल रही है, नॉर्थ वेस्ट की ओर चल रही है। ओके, लेकिन इंडिया में कहां से, क्योंकि अभी तो तिब्बत क्षेत्र है, यहां पे तिब्बत क्षेत्र है, दिस इज तिब्बत। जैसे ही इंडिया में आती है और इंडिया में एंटर मारती है, यहां पे इंडिया में जिस स्थान पे ये इंडिया में प्रवेश करती है उसको हमने बोला दम चौक। दम चौक से वो इंडिया में एंटर करती है। नाम, नाम क्या है? दम चौक। और जैसे ही दम चौक से ये इंडिया में एंटर करती है, यहीं पे इंडिया में एंटर करने से पहले इसमें तिब्बत क्षेत्र में भारत चीन तिब्बत या भारत चीन बॉर्डर के नजदीक एक इसमें रिवर आती है, एक रिवर आती है, ठीक है, उस रिवर का नाम है धार रिवर, धार रिवर, ये इसमें आके प्रवेश करती है। चलेगा, अभी तिब्बत में ही है, अभी दमचौक के बाद ये इंडिया में एंटर करती है। इधर दमचौक है, दमचौक के बाद ये इंडिया में एंटर करती है। अभी आपको पर्वत श्रृंखलाएं पता है, सबसे ऊपर कराकोरम, देन लद्दाख और उसके बाद जास्कर। तो शुरुआत में ये कराकोरम और लद्दाख रेंज के बीच से चल रही है। तो इसके नॉर्थ में जो यहां पे है बेटा, अभी मैं आपको दिखा रहा हूं लेकिन बाद में मिटा दूंगा, यहां पे है Karakoram, this one is Karakoram, ये मिटाने वाला हूं लेकिन मैं, and this one is Ladakh, this one is Ladakh. तो ये कराकोरम और लद्दाख के बीच में चल रही है, कराकोरम और ये यहां पे है लद्दाख रेंज, लद्दाख रेंज के बीच में चलती है, ठीक है। तो लद्दाख रेंज के ज्यादा नजदीक है। ओके, यहां पे चलती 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 आपको पता है, आपको यह भी पता है कि यहां पे फिर आपकी एक है जास्कर रेंज, जास्कर रेंज है। तो जास्कर रेंज में ये क्या करती है, जास्कर रेंज की कहानी सुनो, जास्कर रेंज की कहानी सुनो। जास्कर रेंज में क्या हो रहा है, जास्कर में क्या हो रहा है, एक बार मिटो दिया, डोंट वरी। ये आपकी सिंधु आई, ऐसे जाएगी, फिर वापस ऐसे जाएगी और फिर ये ऐसे आएगी। तो पहले तो ये ऊपर है, थोड़ा सा मैं कुछ दिखाना चाह रहा हूं, आई होप कि ये पॉसिबल हो पाएगा यहां पे। This one is Karakoram, this one is Karakoram and this one is Ladakh, this is Ladakh, ये कराकोरम है, यस दिस इज लद्दाख, और इसके बाद ये है आपकी जास्कर, जास्कर, जास्कर श्रेणी है। तो अगर यूपीएससी आपसे पूछता है, सुन लो, यूपीएससी आपसे पूछता है कि जब ये इंडस रिवर है अपने ओरिजिन से लेके और जब तक ये पाकिस्तान में प्रवेश नहीं करती, ये कराकोरम और लद्दाख के बीच में ही बहती है। रॉन्ग स्टेटमेंट। कुछ क्षेत्र में तो है ना, कुछ कुछ हिस्से में इंडिया में ये कराकोरम और लद्दाख के बीच है। अचानक से ही लद्दाख के अंदर ये एक बिल्कुल साउथ कट लेती है, साउथ वेस्ट की ओर जाती है और फिर ये लद्दाख और जास्कर के बीच में चलने लगती है। तो सर ये क्षेत्र क्या है जहां पे ये काम कर रही है, जहां पे ये कट मार के एंटर कर रही है, उसको हम बोलते हैं डुंगटी। तो ये डुंगटी के अंदर लद्दाख रेंज को साउथ वेस्ट की साइड कट करते हुए फिर लद्दाख और जास्कर के बीच में बहने लगती है। चलेगा? और उसके बाद ये यहां गई और पाकिस्तान, यहां पे गिलगित है, गिलगित यहां पे है गिलगित, यहां पे गिलगित है, और गिलगित से बिल्कुल ये साउथवर्ड एक बैंड लेती है और फाइनली ये यहां पे कराची के दक्षिण में यहां पे ये अरब सागर में आके गिरती है, अरब सागर में आके ये फाइनली गिरती है। ये कहानी समझ में आई? Is this clear? Okay, ये क्लियर हो गया, ठीक है। अब चलते हैं आगे की कहानी। अब ये मैं रेंजेस हटा दे रहा हूं बेटा, यहां से ये रेंजेस हटा दे रहा हूं क्योंकि फिर ये बाकी जो इसकी सहायक नदियों को ड्रॉ करने में प्रॉब्लम देगी ये सभी रेंजेस।
ये लो, ये रेंज हटा दिया। अब हम इसकी सहायक नदियों को पकड़ेंगे एक एक करके, सहायक नदियों को। आ, तो ये जो सिंधु नदी है बेटा, this is Sindhu, this is Sindhu, this is Sindhu, Indus river है। ओके, तो इंडस रिवर के ही राइट बैंक पे आपको मिलेगा लेह। लेह नाम सुना है आपने, लेह? तो अगर यूपीएससी पूछता है कि लेह की लोकेशन क्या है, सिंधु के राइट हैंड साइड या लेफ्ट हैंड साइड, तो बेटा देखो जो डायरेक्शन है उस डायरेक्शन में फेस करके खड़े हो जाओ जिस डायरेक्शन में जा रही है, तो सिंधु के राइट हैंड साइड पे आपका लेह मिलेगा। लेह राइट हैंड साइड पे लेह है। ओके, आपने यहां पे एक, आपने एक ग्लेशियर का नाम सुना था, ग्लेशियर का, यहां पे आपने ग्लेशियर का नाम सुना था मुझसे, रिमो ग्लेशियर नाम सुना था ना आपने, यहां पे ग्लेशियर था, this is Rimo glacier, this is Rimo, Rimo हिमनद, और यहीं पे है सियाचिन, ये यहां पे है Siachen, this is Siachen, Siachen, Siachen हिमनद। अब हो क्या रहा है, अभी इस रिमो ग्लेशियर से एक रिवर आ रही है जिसका नाम है श्योक रिवर। कौन सी रिवर है, रिवर है बेटा? श्योक नदी, श्योक रिवर। क्या नाम है इस रिवर का? श्योक। तो श्योक क्या हो गई? सिंधु के राइट हैंड साइड की सहायक नदी है जो रिमो ग्लेशियर से निकल के आ रही है। अब इस श्योक की एक सहायक नदी है नुब्रा, नुब्रा, नुब्रा। ये नुब्रा कहां से आ रही है? ये नुब्रा आ रही है सियाचिन से। ठीक है, ओके। उसके बाद एक हिस्पर ग्लेशियर है, हिस्पर, हिस्पर ग्लेशियर है यहां पे, यहां पे है हिस्पर ग्लेशियर, हिस्पर, हिस्पर हिमनद है। इस हिस्पर हिमनद से एक रिवर आ रही है, इस हिस्पर हिमनद से एक रिवर आ रही है जिसका नाम है शिगार, शिगार रिवर। याद रहेगा, हिस्पर से आ रही है शिगार।
फिर Gilgit, this is Gilgit. Gilgit के पास जाके इसने है ना बिल्कुल साउथवर्ड टर्न लिया और यहां पे एक रिवर है, यहां पे एक रिवर है गिलगित, गिलगित नदी, गिलगित, गिलगित रिवर। अब इस गिलगित की एक सहायक नदी है हुंजा। गिलगित की एक सहायक नदी कौन सी है? इसकी एक सहायक नदी है हुंजा, हुंजा रिवर, ठीक है, हुंजा। उसके बाद यहां पे एक रिवर आती है काबुल। काबुल नदी भी अपना जल छोड़ती है इसके अंदर बेटा, काबुल, काबुल रिवर ये भी अपना जल छोड़ती है इधर इंडस में ही। काबुल के बाद एक और रिवर है जिसका नाम है गोमल, गोमल। ये सब राइट साइड में चल रही है बेटा, सब सब की सब राइट साइड में है। कुछ जैसे ये तिब्बत क्षेत्र में है धार रिवर, इधर श्योक, इधर शिगार, और ये फिर गिलगित, काबुल, गोमल, ये सब इसके राइट हैंड साइड की ट्रिब्यूटरीज है, दाएं हाथ की सहायक नदियां। चले गए। तो जो ये हुंजा है बेटा, बेसिकली ये हुंजा ये ये कराकोरम श्रेणी को काटते हुए आती है। जो ये हुंजा आ रही है ना, तो यहां तो बेटा ऐसे ही है ना, कराकोरम, लद्दाख और उसके नीचे ये जास्कर, क्योंकि सारी चीज एक साथ नहीं दिखा सकते ना बेटा, थ्री डी तो है नहीं। मैं सिर्फ आपको पहले इसलिए इसलिए मैंने आपको पहले ये सारी रेंजेस दिखाई थी, ये वाली रेंजेस, ये जो सारी रेंजेस है यही दिखाने का रीजन था, ये ये सब रेंजेस दिखाने का। ये कराकोरम है, ये लद्दाख, ये जास्कर, ये पीर पंजाल, ये धौलाधार, ताकि आपके दिमाग में रहे कि इन्हीं माउंटेन रेंजेस से निकल के आ रही है। चलो इतनी कहानी हो गई हमारी, इतनी कहानी हो गई। अब अब इसके लेफ्ट हैंड साइड की ट्रिब्यूटरीज देख लेते हैं। एक बड़ी इंपॉर्टेंट रिवर है जास्कर, जास्कर नदी। बेटा जास्कर पर्वत श्रृंखला भी है और जांस्कर एक आपकी रिवर भी है। तो यहां से यहां से एक रिवर आ रही है जांस्कर रिवर, जांस्कर रिवर, और यहीं पे एक सुरु रिवर है कारगिल। कारगिल जानते हो ना, तो कई बार आपसे पूछ सकता है कि कारगिल किसके नजदीक है। इधर है सुरु रिवर, इधर है जास्कर रिवर।
चलेगा? ओके, ये सब चलेगा। उसके बाद, उसके बाद बाकी नदियों को लेते हैं, उसके बाद हम बाकी नदियों को लेते हैं। अब आती है हमारी, आ, जो झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास, सतलज की बारी। अब बात करते हैं हम झेलम की। तो झेलम बेसिकली है ना, आ, झेलम बेसिकली आपका एक वेरीनाग करके, वेरीनाग जो स्प्रिंग है, वेरीनाग स्प्रिंग है, वहां से आपकी झेलम निकलती है, झेलम, झेलम। उसके बाद यहां पे एक झील आती है, वुलर झील, वुलर झील कश्मीर में आपकी ये है वुलर झील, वुलर झील, इसमें ये एंटर करती है और वुलर झील से होते हुए ये बाहर निकलती है आपकी। ये झेलम चल रही है बेटा, ये झेलम, और झेलम देन अगेन साउथ की साइड ये भी टर्न लेती है, दिस इज झेलम। और इसी झेलम की एक सहायक नदी है, झेलम की एक सहायक नदी आप लिख सकते हो, झेलम की सहायक नदी लिख सकते हो किशन गंगा, जिसपे किशन गंगा प्रोजेक्ट भी है, किशन गंगा। चलेगा? तो कहां से? वेरीनाग से, वेरीनाग से। फिर, फिर आपकी एक रिवर है चिनाब, चिनाब रिवर। चिनाब रिवर की कहानी सुनते हैं बेटा, चिनाब रिवर की। तो बेसिकली एक है आ, दो छोटी छोटी रिवर से, जो दो छोटी छोटी सरिताओं से मिलके एक है चंद्र और एक है भागा। जब वो दोनों आपस में मिलती है तब बनती है आपकी चिनाब। तो अगर बात किया जाए ग्लेशियर की, बात करी जाए कि ओवरऑल किस ग्लेशियर से उसको फेड किया जा रहा है चिनाब के जल को, तो वहां पे है भारासिगरी ग्लेशियर। यहां पे एक ग्लेशियर है, ग्लेशियर बना देता हूं, बारासिगरी ग्लेशियर, ठीक है। यहां से आपकी चिनाब फेड हो रही है। तो बेसिकली दो रिवर है, एक है चंद्र और एक है भागा, ये दो सरिताएं हैं, चंद्र, दिस वन इज भागा, ये चंद्र और भागा ये दोनों मिलके बनती है चिनाब, और ये फिर ये चिनाब चलती है, फिर ये आपकी चिनाब जा रही है और इस चिनाब को ज्वाइन करती है ऊपर से आके आपकी ये झेलम, दिस वन इज झेलम, और ये पूरी आपकी हो गई Chenab, this is Chenab, this is Chenab. चलेगा? Is it clear?
तो अगर ये पूछ लिया जाए कि जो ये चेनाब है किस रेंज के नजदीक से निकल रही है, तो चेनाब के नजदीक है हमारी जास्कर रेंज। जास्कर रेंज है यहां पे हमारी, ये जास्कर रेंज में है, जास्कर रेंज के निकट है, जास्कर रेंज के निकट से है। चलो चेनाब की कहानी समझ में आ गई। चेनाब जल्दी से बताइए। फिर आएगी रावी, है ना, रावी। रोहतांग पास का नाम सुना है आपने? रोहतांग पास, रोहतांग दर्रा, रोहतांग, रोहतांग दर्रे के पास है कुल्लू की पहाड़ियां, कुल्लू हिल्स। पहले हिल्स बना देता हूं, कुल्लू हिल्स है, इन कुल्लू हिल्स है ना, रोहतांग पास, यहां से आपकी निकल रही है रावी, रावी, ठीक है, ये रावी निकल रही है और ये रावी भी आपकी जाके पाकिस्तान में, ये पाकिस्तान चल गया बेटा इधर, इसके बाद ये सब पाकिस्तान है, ये पाकिस्तान में ये भी जाके चेनाब को ज्वाइन कर लेती है, इसने भी जाके चेनाब को ज्वाइन कर लिया। This one is Ravi, Ravi चलेगा। Rohtang pass, Rohtang pass, well done. Ravi हो गया क्लियर। रावी, रावी के बाद है ब्यास। ब्यास, ब्यास भी बेसिकली रोहतांग जो पास के नजदीक से निकलती है। ब्यास एक छोटी नदी है, कंपैरेटिवली छोटी नदी है ब्यास। इस ब्यास पे एक पॉन्ड बना है, ब्यास पे एक पॉन्ड बना है बेटा, है ना। ब्यास पे आपने एक, एक पॉन्ड बना है जिसको आप बोलते हो पोंग डैम, पोंग डैम है ये। चलो, this one is on Beas, this is Beas, Beas. अब कहोगे सर ये ब्यास को आपने आधा अधूरा क्यों छोड़ दिया? क्योंकि ब्यास फाइनली आपकी सतलुज में जाके मिलती है। सतलुज, अभी सतलुज तो आई नहीं, अब आती है सतलुज। यही मानसरोवर झील है ना, इसके नजदीक राकस ताल से यहां से आपकी सतलुज आ रही है, सतलुज आ रही है, सतलुज आ रही है और ये फाइनली सतलुज को ज्वाइन करती है, ठीक है। और यहां पे आ, थोड़ा सा बेटा क्योंकि जटिल है मुद्दा इसलिए इसको तसल्ली से ही समझाना पड़ेगा। थोड़ा मुद्दा ये जटिल है, मतलब इसको पिक्चराइज करना थोड़ा सा टफ है। चलो, ये फाइनली आपका चेनाब पाकिस्तान में उच्च शरीफ के नजदीक है ना, उच्च शरीफ के, उच्च शरीफ के 17 किलोमीटर नॉर्थ में, 17 किलोमीटर नॉर्थ है ना, आपका जो चेनाब और चेनाब में जो झेलम और रावी का जल था वो फाइनली आके मिक्स किससे हो जाता है? झेल, सतलज और सतलज और चेनाब, यहां पे आके इनका कन्फ्लुएंस है। और ये फाइनली ये सारी जो नदियां पंचनाद के नाम से झेलम, चेनाब, रावी, ब्यास, सतलज, तो ये, ये पूरी की पूरी आपकी सतलज रिवर है। ये, ये जल फाइनली जाके इस सिंधु नदी में गिरता है इनका, और ये फाइनली जल आके गिरता है इधर। तो जहां पे ये ब्यास और सतलुज हरिके के पास एक दूसरे से मिलते हैं बेटा, दिस इज हरिके, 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 और यहां से इस हरिके से हमने एक कैनाल निकाली है, हरिके से हमने एक कैनाल निकाली है, हरिके से हमने एक कैनाल निकाली है। इस कैनाल का नाम है इंदिरा गांधी कैनाल, इंदिरा गांधी नहर। कैसा लगा? हाउ इज भाई, थोड़ा सा, थोड़ा सा ये मैंने अच्छे से बनाने की कोशिश की है ताकि आपको अच्छे से नजर आए। क्लियर है? तो जो आप बोलते हो ना कि यहां पे सिंधु नदी एक सिंटैक्सियल बैंड बनाती है बेटा, this one is that syntaxial band, ये वही सिंटैक्सियल बैंड है। हमने बोला था ना अक्ष संघीय मोड़, ये वही अक्ष संघीय मोड़ है, दिस सिंटैक्सियल बैंड है, ये वही, ये वाला जो बैंड है ना सिंटैक्सियल बैंड है।
ओके, इस रावी की एक सहायक नदी है उज्ज, रावी की एक सहायक नदी है उज्ज रिवर, है ना। रावी की एक सहायक नदी का नाम लिखते हैं उज्ज, उज्ज नदी। ये कुछ भी आएगा भाई इस बार एग्जाम में। अब, अब मैं आपको, मैंने आपको परसों एक चीज बताई थी बेटा कि दो नदियों के बीच का जो क्षेत्र है, दो नदियों के बीच का जो क्षेत्र होता है उसको हम क्या बोलते हैं? दोआब। और रावी को मैं आपके, रावी के बारे में मैं आपको बता देता हूं, जो ये रावी रिवर है ना बेटा, ये वाली जो रावी रिवर है, बेसिकली रावी रिवर के बारे में बता देता हूं। अगर यूपीएससी पूछता है आपसे Ravi river, this is Pir Panjal, this is Pir Panjal श्रेणी, एंड इसके नीचे थी हमारी धौलाधार, धौलाधार, धौलाधार श्रेणी। इन पीर पंजाल और धौलाधार के बीच से होके जाती है ये आपकी Ravi, this is Ravi, this is Ravi. Okay. और जो सिंधु नदी है, सिंधु नदी, ये वाली जो सिंधु नदी है, मैंने बताया था शुरुआती हिस्से में ये कराकोरम और लद्दाख के बीच में है, उसके बाद ये जास्कर और लद्दाख के बीच में है। तो अगर हम बात करें सिंधु की, सिंधु की भी बात कर लेते हैं बेटा, सिंधु की भी बात कर लेते हैं, सिंधु की। तो Sindhu, this is Karakoram, this is Ladakh, ये कराकोरम है, ये लद्दाख है, उसके बाद है आपकी ये जास्कर, ये जास्कर है। तो आपकी सिंधु क्या कर रही है? सिंधु कर रही है यहां से ऐसे ऐसे चलती है, ऐसे ऐसे चलती है, फिर इसके बाद ऐसे चलती है और फिर इसके बाद ऐसे चलने लगती है। This is Sindhu, Indus, this is Indus. भाई एग्जाम में कुछ भी आएगा है ना, मैं तो फाइनली आके ऐसे करके बता दूंगा कि देखो भाई मेरी क्लास में मैंने चार्ट बनाया था, आप उस चार्ट से इसको पूरा समझने की कोशिश करें। हो गया? दिख कैसा रहा है मैं भी तो देख लूं, फोन में दिखता कैसा है। हाँ ठीक दिख रहा है बिल्कुल, मेरे के मेरा जैसा ही।
अब, अब इससे आगे की कहानी, इससे आगे की दो तीन तरह की कहानियाँ हैं। इससे आगे की एक तो हम ये देखेंगे कि इनको एंशिएंट टाइम में, एंशिएंट टाइम में इसको सिंधु को, है ना, झेलम, चिनाब, रावी, व्यास, सतलज को किन नामों से जानते थे, एक तो बात ये। दूसरा, इनके बीच में कौन-कौन से दबाव है वो जानेंगे, और तीसरा इन पे कौन-कौन सी परियोजनाएँ हैं हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले, आगे बढ़ने से पहले इस क्लास के प्रति जो आपकी नैतिक जिम्मेदारी है निभाइए उसको फटाफट फटाफट। एक बार session को लाइक कीजिए, उसके बाद कहानी आगे चलाऊँगा मैं। एक बार session लाइक कीजिए, जल्दी से लाइक कीजिए। अब अगर यूपीएससी आपसे पूछता है, एक प्रश्न यहाँ पे मेरा बनता है आप लोगों से, प्रश्न पूछूँ, एक प्रश्न पूछ लेता हूँ पहले आपसे। प्रश्न, क्वेश्चन, प्रश्न, प्रश्न, क्वेश्चन, निम्नलिखित में से, देखते हैं आपका कॉमन सेंस कितना अच्छा है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी का अपवाह क्षेत्र केवल भारतीय क्षेत्र में है? भारतीय क्षेत्र में है। ए सतलज, बी चिनाब, सी रावी और डी ब्यास। बताना जरा एक बार, है ना, पूछ सकता है भाई यूपीएससी, ऐसा कुछ भी पूछ सकता है यूपीएससी आपसे।
तो answer is yes definitely Beas. आपने देखा है बेटा, देखो व्यास तो क्या कर रहा है, यही रोहतांग पास के नजदीक से निकली, इंडिया में ही कुछ 400-500 किलोमीटर के बीच का जो इसकी लंबाई है, इतना ही बही और फाइनली आके सतलज में मिल गई यही। बाकी चाहे सतलज हो, चाहे ये आपकी रावी हो, चाहे ये चिनाब हो, चाहे झेलम हो, ये पाकिस्तान में भी इनका अपवाह क्षेत्र है। ठीक है, अब, अब दो चार चीजें और कर लेते हैं। पहला, पहला अब हम करते हैं कि इन नदियों के एंशिएंट नेम क्या है, वैदिक नाम कौन-कौन से है, वैदिक नेम है ना, वैदिक नाम। ठीक है, अगर मैं बात करूँ झेलम की, अगर मैं बात करूँ चिनाब की, उसके बाद मैं बात करूँ रावी की, व्यास की और सतलज की, किन किन नामों से इनको जाना जाता था, किस किस नाम से जानता थे बताओ, कुछ याद है आपको? वितिस्ता किसको बोलते हैं? वितिस्ता। पहले तो रावी को देखते थे, रावी को हम बोलते थे परुष्णी के नाम से जानते थे, परुष्णी। ठीक है, चिनाब को हम जानते थे आस्किनी, आस्किनी। कल मैंने सतलुज आपको बताई थी शतुद्री, शतुद्री। व्यास को हम जानते थे बिपाशा, और झेलम को, झेलम को किस नाम से? वितिस्ता, वितिस्ता, वितिस्ता। तो ये वैदिक नाम याद रख लेना, क्या पता भाई यूपीएससी का कुछ नहीं पता मुझे, क्या कर ले क्या नहीं कर ले, जितना इंफॉर्मेशन आपको बांट दिया जाए इस बार उतना ही बढ़िया। वैदिक नेम है ये। चले यहां से आगे, अब, अब आते हैं दोआब। असली मुद्दा है बेटा दोआब का। दोआब, दोआब मतलब दो नदियों के बीच का क्षेत्र होता है दोआब। ये आपकी इंडस है, दिस इज इंडस, ओके। उसके बाद this is, uh, Jhelum, this is Chenab, this one is Ravi, Ravi. इधर से है ब्यास, इधर से है आपकी सतलज।
और ये फाइनली आके मिल गए इसमें। तो ये नाम लिख लेते हैं एक बार इनका। This is Indus, this is Jhelum, this one is Chenab, ये Ravi, this is Beas and this is Sutlej. तो दोआब मैंने आपको क्या बताया था, दो नदियों के बीच का क्षेत्र कहलाता है दोआब। नजर आ रहा है यहां पे आपको दोआब? भाई देखो, दो नदियों के बीच का क्षेत्र देखो, this is Indus, this is Jhelum, दो नदियों के बीच का क्षेत्र, दिस इज दोआब, दोआब, दो नदियों के झेलम और चेनाब के बीच का क्षेत्र, दिस इज दोआब। चेनाब और रावी के बीच का क्षेत्र दोआब, रावी ब्यास के बीच का क्षेत्र दोआब, ब्यास और सतलज के बीच का क्षेत्र दिस इज दोआब, है ना दोआब। तो इनको अब याद कैसे करें? तो इस वाले जो आपको दोआब को बोलते हो, इसको आपने बोला सिंध सागर, ठीक है, इसको आपने बोला चाज, इसको आपने बोला रचना, इसको आपने बोला बारी एंड इसको आपने बोला बिस्त। तो यूपीएससी अगर आपसे कॉम्बिनेशन देता है कि रचना किसके बीच में है, चेनाब और रावी के बीच में रचना है, चेनाब और झेलम के बीच में चाज है, चाज, और झेलम और इंडस के बीच में है सिंध। तो सिंध सबसे ऊपर तो याद रखना बेटा, अगर आपको रिवर्स का ऑर्डर याद हो गया ना कि सबसे ऊपर इंडस है, अब इसका कोई ट्रिक नहीं है बेटा। तो मैपिंग का एक, मैपिंग की एक खासियत होती है, इसको आप जितना ज्यादा देखोगे, प्रैक्टिस करोगे, आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। मुझे ये सारे कोई मतलब रिवर्स कौन सी आ रही है, कहां से आ रही है, रटा हुआ नहीं है। आपने मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस किया, आपके दिमाग में ऑलरेडी ये सेट हो गया। ओके, तो आपको ये पता होना चाहिए सबसे ऊपर इंडस ही है, इंडस के बाद Jhelum, then Chenab, then Ravi, then Beas and then Sutlej. उसके बाद हाँ इनके कोड पे हम काम कर सकते हैं। तो सबसे ऊपर तो इंडस है, तो हमने सिंध याद रख लिया, झेलम और इंडस के बीच में सिंध है। उसके बाद आते हैं ये, ये आ गया बेटा चिनाब और दिस इज झेलम। तो याद रखना चिनाब में सी एच आ गया चिनाब, और झेलम का जे आ गया, तो चाज आ गया। तो अगर चाज आता है, अगर कहीं भी चाज आ गया तो समझ जाना चेनाब और झेलम है।
फिर this is Chenab, this is Ravi, तो आर ए से आर ए और चेनाब से सी एच, तो रचना, तो यानी कि रावी और चेनाब के बीच में है रचना। फिर आ जाओ, ये रावी है, ये ब्यास है, तो ये है बारी, ब्यास का बी और रावी का आर, बारी, ब्यास और रावी। और उसके बाद है बिस्त, ये सतलुज का एस और ब्यास का बी, तो बिस्त हो गया। कौन सी बड़ी बात हो गई, आया समझ में? ये स्पष्ट हुआ या नहीं, जल्दी से बताओ मुझे। इजी है। और बताओ। ठीक है, अब बात करते हैं प्रोजेक्ट एंड डैम्स की। मैंने बोला था इस साल हम क्या कर रहे हैं, मैपिंग को और geography को दोनों को एक साथ कर रहे हैं। ट्रेडिशनल geography की क्लास, इंडिया geography, और ये सारी चीजें जैसे बेटा ये प्रोजेक्ट्स होते थे, ये आपके दोआब होते थे, ये मैपिंग में करा रहा था मैं आपको। लेकिन इस बार मैंने आपको कंपाइल है ना एक साथ करा दिया ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग एक साथ ही अच्छी डेवलप हो जाए। तो आगे projects and dams, project and dams की बात करते हैं। तो अगेन अगेन सेम काम करते हैं हम। Jhelum, Chenab, this one is Chenab, Ravi, Beas और सतलज। बस ऐसे ही याद रख लो आप, है ना। तो Jhelum, this one on Jhelum, Chenab, Ravi, Beas, Sutlej.
तो अगर मैं आपको याद हो, मैंने ब्यास पे सबसे पहले सबसे आसान काम करते हैं। ब्यास पे मैंने आपको बताया था एक पोंग डैम है, पोंग, पोंग, अरे भाई साहब पोंग बोला था, Pong, P O N G, Pong dam. इसी पोंग डैम का एक दूसरा नाम है, कोई बताएगा? पोंग डैम का ही एक दूसरा नाम है महाराणा प्रताप सागर, महाराणा प्रताप सागर, ये पोंग पे हो गया, ठीक है। सतलुज पे वर्ल्ड फेमस आप जानते हो भाखड़ा नांगल बांध है ना। सतलज पे कौन सा है बेटा? सतलज पे है भाखड़ा नांगल, भाखड़ा नांगल। तो भाखड़ा नांगल बांध बेसिकली एक ग्रेविटी डैम है, एक ग्रेविटी डैम, ये इसका पीछे का टेक्नोलॉजी आप जान लेना, ठीक है। ग्रेविटी डैम क्या होते हैं साइंस टेक्नोलॉजी वाले टीचर आपको पढ़ाएंगे। ये भाखड़ा नांगल बांध, अब इसी भाखड़ा नांगल बांध पे एक रिजर्वायर बनाया गया है, एक जलाशय बनाया गया है जिसका नाम है गोविंद सागर, गोविंद सागर लेक। इसी पे आपने एक जलाशय बनाया है, इसी पे आपने एक जलाशय बनाया है, इसी पे, इसी से एक आपने जलाशय बनाया है जिसका नाम है गोविंद सागर लेक है आपकी, ठीक हो गया। गोविंद, गोविंद सागर बेटा। अब रावी पे आ जाओ। रावी, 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 रावी की एक सहायक नदी थी, मैंने आपको बताया था उज्ज, उज्ज है ना। तो उज्ज प्रोजेक्ट है रावी पे, उज्ज प्रोजेक्ट रावी पे है। रावी पे ही आपको शाहपुर कैंडी, समाचारों में भी चर्चा में रहता है, शाहपुर कैंडी, शाहपुर कैंडी, ये रावी पे ही है। रावी पे ही एक और है रंजीत सागर, रंजीत सागर, ये this is also on Ravi. चलेगा। अब आ जाते हैं झेलम। हाँ, झेलम बड़ी आ, चर्चा में रहती, आ, झेलम कह रहा हूं, चिनाब। चिनाब के बारे में जानते हैं, let's talk about Chenab. Chenab के बारे में सबसे पहले है यहां पे बगलीहार, बगलिहार प्रोजेक्ट, ओके। फिर है दुलहस्ती, दुलहस्ती प्रोजेक्ट, ये चिनाब पे ही है। फिर है Salal, this is also on Chenab, okay. उसके बाद, इसके बाद है पाकुलदुल, पाकुलदुल। उसके बाद इसी पे ही है मियार, मियार, ठीक है। इसी पे ही है कलनई, कलनई, के A L N A I, Kalnai. और इसी पे ही है Ratle dam, R A T L E. ये सब के सब आपके चिनाब के ऊपर है। अब बात करते हैं झेलम की। झेलम में है उड़ी, उड़ी, ठीक है। इसी के बाद इसी पे है तुलबुल। अरे भाई चुलबुल नहीं, तुलबुल, आपको चुलबुल साहब याद आ रहे हैं। और इसी पे ही है किशन गंगा, किशन गंगा, चलेगा, ठीक है। ये लिख लिया आपने प्रोजेक्ट्स एंड डैम्स। तुलबुल है बेटा, बुलबुल नहीं है, तुलबुल है, तुलबुल, तुलबुल। तो ये हो गया, दोआब हो गए, वैदिक नाम हो गए, ये पूरा डायग्राम हो गया हमारा, ठीक है। अभी आगे चलते हैं, अभी आगे चले। अब एक जबरदस्त क्वेश्चन पूछने वाला हूं मैं आपसे, जबरदस्त क्वेश्चन।
प्रैक्टिस क्वेश्चन इसी क्लास पे बेस्ड है, इसी क्लास पे बेस्ड है। चलेगा? एक क्वेश्चन पूछता हूं, आई होप कि यूपीएससी आपसे प्रश्न पूछ सकता है। अभी मैं क्या करूं, मेरा दिल ही कुछ ऐसा है। सेम क्वेश्चन हो सकता है आपसे यूपीएससी पूछ ले। यूपीएससी है ना, ये सितारा लगा दिया मैंने कि ये मैं उम्मीद कर रहा हूं कि ये क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन है, पहला है कथन ए, कुछ हिमालयी नदियां नहीं, कुछ नहीं लिखता, चलो कुछ सही कर देते हैं। समझ में आ रहा है? क्या उत्तर दोगे?
क्या मानना है आप लोगों का? निर्मित करती है। ए, ठीक है, कोई डाउट? आई होप कोई डाउट नहीं है। आपको मैंने बताया था हिमालयी नदियों की, कुछ हिमालयी नदियों की विशेषता क्या है, वर्टिकल इरोजन भी कर रही है, साइड बाय साइड इरोजन भी कर रही है, और पीछे की, पीछे की साइड शीर्ष भी है ना, शीर्ष, पार्श्व और ऊर्ध्वाधर, तीनों तरह के ये अपरदन कर रही है, हर तरह के अपरदन करती है ये। तो ऊर्ध्वाधर अपरदन के द्वारा, याद रखना, ऊर्ध्वाधर अपरदन के द्वारा, ठीक है, ये जो काम हुआ है ना बेटा, इस वाले के द्वारा हुआ है, इस वाले के द्वारा, इसके द्वारा हुआ है। और अगर यूपीएससी कहता है हिमालयी नदियाँ अपनी घाटियों को चौड़ा कर रही है, इसके द्वारा, इस वाले के द्वारा, ऐसे ऐसे साइड बाय साइड काटती जा रही है और पीछे की ओर कट करके दूसरी नदियों को जल को कैप्चर कर रही है, वो शीर्ष अपरदन के द्वारा। तीनों का काम अलग अलग है भाई। अगर अपनी घाटियों को चौड़ा कर रही है और पीछे की ओर करती करती दूसरे सरिता के जल को प्राप्त किया इस वाले से, और वर्टिकल गहरा कर रही है इस वाले से। ओके, अभी यार आप होशियार हो चुके हो। मुझे लगता है कि जितने संभव चीजें हो सकती है हम उतनी संभव चीजें कर रहे हैं, है ना बेटा। ये वाला जो पर्टिकुलरली ये वाला डायग्राम है, ये वाला डायग्राम आपको बहुत अच्छे से समझ में आना जरूरी है। ये वाला डायग्राम, जिस बच्चे को ये वाला डायग्राम आ गया, कल वाले में मैंने ब्रह्मपुत्र का कराया था वो आ गया, परसों वाले में गंगा कराया था वो आ गया, ये सब जिसको याद है, एक एक चीज बेटा जो छोटी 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 चीज है, ये मान के चलो कि कम से कम बहुत, मतलब आप ये मान के चलो, आपको ये लग रहा है ना ये एक घंटे की क्लास है, इस एक घंटे को क्लास को तैयार करने में चार से पांच घंटे लगे हैं। इतना सारा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, छोटी छोटी चीजें। मैं कोशिश करता हूं कि आपने एक बार यहां पढ़ लिया ना मेरी क्लास में, आप कहीं से भी कुछ पढ़ोगे आपको लगेगा यार नवीन सर की क्लास में सब है।
तो आपको ये एक घंटे में मिला है, मेरी चार से पांच घंटे की मेहनत है, क्योंकि आपको ये भी सोचना पड़ता है यार बच्चों को समझाएंगे कैसे, उनको अपनी कॉपी पे डायग्राम भी बनाने हैं, तो उनको किस तरीके से मैसेज किया जाए इंफॉर्मेशन को कि उनका दिमाग उसको रिसीव करे। फिर ये अलग से इसको भी लेके आया कि भाई क्या पता कुछ भी कर ले, है ना। और उसके बाद दोआब ऑलरेडी मैं हमेशा ही कराता हूं आपको, दोआब वगैरह। ये प्रोजेक्ट्स भी इस बार मैंने साथ के साथ इसलिए करा दिए ताकि आपको ये प्रोजेक्ट्स याद रहे। और ये प्रैक्टिस क्वेश्चन भी हो गया। तो नेक्स्ट जो हमारी क्लास होगी बेटा मंडे को होगी, उसका रीज़न मैंने बताया था, कल चौदह जनवरी है और हमारे जयपुर के अंदर चौदह जनवरी के दिन बहुत सारी लोगों के पतंग उड़ाना है ना, और उसके बाद वो डीजे डेक बजाना। तो तीन साल से मैं चौदह जनवरी के दिन क्लास नहीं ले पाता क्योंकि बहुत ज़्यादा शोर होता है, तो उसके चलते कल हमारी क्लास नहीं होगी। और नेक्स्ट वीक से सैटरडे को सी सेट शुरू हो जाएगा, है ना। नेक्स्ट वीक है, नेक्स्ट वीक से एवरी सैटरडे हमारा सी सेट शुरू हो जाएगा। सैटरडे के दिन हमारा सी सेट शुरू होगा, जिसमें अभी हम रीजनिंग के कुछ टॉपिक, दो चार टॉपिक बच गए हैं रीजनिंग के, मैं वो भी कराऊंगा, और कॉम्प्रीहेंशन के दो चार लेक्चर लेके फिर इनकी हम प्रैक्टिस शुरू कर देंगे, सी सेट की हम प्रैक्टिस शुरू कर देंगे फिर स्पेशल क्लास पे। तो ये हमारा स्केड्यूल रहेगा। तो भूगोल के योद्धा स्पेशल क्लास ये साढ़े पांच बजे मिलेंगे इवनिंग में, फ्री टेस्ट है, आप सभी लोग आइए, आप सभी का स्वागत है। और यकीन मानिए यहाँ पे जो इन क्लासेस में एमसीक्यूज को डिस्कस करने में जो मेरा एनालिसिस होता है वो आपको डेफिनेटली बहुत हेल्प करने वाला है, तो आप इसको जरूर देखें, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। और 16 दिसंबर से मेरा एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी पे प्लस कोर्स चल रहा है। जिस भी बच्चे को अपना यूपीएससी प्रीलिम्स इंश्योर करना है, आपको मेरी geography और मेरी एनवायरनमेंट की क्लास बेटा देखनी ही पड़ेगी। बिना geography और एनवायरनमेंट के प्रीलिम्स नहीं होने वाला, मैं सच में बता रहा हूं। क्योंकि ना तो इधर कोई करंट अफेयर आके लगता, ठीक है ना, यूपीएससी जिस तरह के कोई क्वेश्चन पूछ रहे, ना कोई पर्टिकुलर बुक हेल्प कर रही है आपको। आपको मेरे जो ये डीप रूटेड है ना, बहुत डीप फ्राइड लेक्चर है ना ज्ञान के, इनको आपको देखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी जो बच्चा प्लस कोर्स से पढ़ना चाहता है वहां पे चल रहा है, आइए ज्वाइन कीजिए NAVEEN1 रेफरल कोड से। सेम NAVEEN1 रेफरल कोड से आप अपना geography ऑप्शनल भी तैयार कर सकते हैं। कंप्लीट हो चुका है, टोटल 167 लेक्चर्स अवेलेबल है, तो आप इसको आइए और देख देख सकते हैं। आंतरिक सुरक्षा पर ये मेरा प्लस कोर्स है, ये कंप्लीट हो चुका है, इसको भी देख सकते हैं। मेरी कुछ फ्री क्लासेस चल रही है, जैसे भूगोल के योद्धा, ये टेस्ट सीरीज चल रही है, साढ़े पांच बजे होती है, आइए आप इसको, बिल्कुल फ्री है बेटा, ये फ्री है, फ्री है बिल्कुल, कोई पैसा नहीं लगेगा। अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करो, इन क्लासेस को देखो। अगर आपको मेरे प्लस कोर्सेज देखने हैं, ये सारे मेरे प्लस कोर्सेज है, geography, ethics, internal security, environment and ecology and geography GS. तो NAVEEN1 रेफरल कोड से आप इसको देख सकते हैं। और इन कोर्सेज के अलावा अनअकैडमी के जितने भी टॉप एडुकेटर्स हैं, आप सबके लेक्चर्स देख पाएंगे मेरे कोड NAVEEN1 को अप्लाई करने के बाद। कुछ फ्री क्लासेस जो मैं लगातार बोलता हूं, जैसे भूगोल के योद्धा है, आपदा प्रबंधन, निबंध लेखन, नैतिकता की अदालत, ये कहां से करोगे? तो ये आप अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड कर सकते हो गूगल प्ले से या एप्पल के ऐप स्टोर से। और ये लास्ट माइल प्रोग्राम है उन बच्चों के लिए जिन्होंने 2022 की मुख्य परीक्षा पास कर ली, अभी इंटरव्यू उनकी डेट्स है ना, डेफ फॉर्म भर दिया, आप इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं, तो आपका डेफ एनालिसिस, करंट अफेयर की तैयारी हो, स्टेट स्पेसिफिक तैयारी हो, आपकी पर्सनैलिटी को ग्रूम करना हो, मॉक इंटरव्यूज हो, टॉपर से आपका इंटरेक्ट कराना हो, ये सारी फैसिलिटीज आपको हमारे द लास्ट माइल प्रोग्राम में मिलेगी। इसमें हमारे जो पैनलिस्ट है, ब्यूरोक्रेट्स, टॉप एडुकेटर्स और प्रोफेसर्स, ये सभी पैनलिस्ट है। अनअकैडमी ने अपना ऑफलाइन सेंटर लॉन्च कर दिया है ओल्ड राजेंद्र नगर में, आप जाइए, जिसको ऑफलाइन ज्वाइन करना है ज्वाइन कर सकते हैं। तो क्या सर ऑनलाइन का भी एक्सेस मिलेगा? Yes, full access to plus classes and test भी होगा। 800 से ज्यादा घंटे का ये हमारा कोर्स होगा, 100% इसमें आपका सिलेबस कवरेज होगा। तो आज का सेशन यही समाप्त करते हैं। इवनिंग में 5:30 बजे मिलेंगे भूगोल के योद्धा वाले सेशन में। Bye bye, take care.